कैसे हो दोस्तों, उम्मीद है सभी लोग मजेदार होंगे। आज हमारे पास है vivo Y27। आज इस वीडियो में इस फोन का टॉप 50 प्लस अमेजिंग फीचर्स के बारे में बताऊंगा। ये वीडियो देखने के बाद आपके फोन को आसान तरीके से यूज कर पाओगे। जब आप लोग न्यू फोन खरीदते हो, यहाँ पे बैटरी परसेंटेज या इंटरनेट स्पीड मीटर वगैरह शो नहीं करता है। इसको इनेबल करने के लिए सेटिंग के अंदर आना है, डिस्प्ले ब्राइटनेस के अंदर आना है, थोड़ा ही नीचे यहाँ पे स्टेटस बार का ऑप्शन दिखाई देगा, बैटरी परसेंटेज और रियल टाइम नेटवर्क स्पीड को इनेबल कर देना। बैटरी परसेंटेज के साथ साथ इंटरनेट कितना स्पीड दे रहा है सब कुछ यहाँ पे ही शो करेगा। कई बार हमारे फ्रेंड को यूट्यूब देखने के लिए फोन को देते हैं, जब तक हम लोग नजदीक में रहते हैं फ्रेंड यूट्यूब देखता है, लेकिन थोड़ा ही दूर जाने के बाद फ्रेंड क्या करता है, गैलरी के अंदर जाके पिक्चर वगैरह देखना शुरू करता है। देखिए प्राइवेसी के लिए ये बहुत बड़ा इशू है। इसके सॉल्यूशन के लिए सेटिंग के अंदर आप लोगों को आना है, सिक्योरिटी का ऑप्शन दिखाई देगा, सबसे नीचे यहाँ पे ऐप पिनिंग का ऑप्शन है, इसको इनेबल कर दीजिए। जब भी आप आपके फ्रेंड को यूट्यूब देखने के लिए फोन को दे रहे हो ना, रिसेंट मेनू में आने के बाद यूट्यूब के ऊपर टैप करके पिन का ऑप्शन दिखाई देगा, पिन कर दीजिएगा। अभी देखिए आपका फ्रेंड यूट्यूब से बाहर ही नहीं जा पाएगा, नहीं तो नोटिफिकेशन ड्रॉयर को एक्सेस कर पाएगा। जब तक आप लोग बैक बटन और मेनू बटन को एक साथ टैप करके होल्ड करके नहीं रखते हो तब तक अनलॉक नहीं होगा। एक बार लॉक स्क्रीन आएगा, पासवर्ड डालिए और यहाँ पे देखिए अनपिन हो चुका है। कैमरा के चारों ओर ये येलो लाइट आप लोगों को दिखाई दे रहा है, बाय डिफॉल्ट सेटिंग में नहीं रहता है, इसके लिए अलग सा एक एप्लीकेशन का जरूरत है जिसका नाम है रिंग रिंग एप्लीकेशन। इसको आप लोग इंस्टॉल कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हूं, जेन्युइन एप्लीकेशन है, ट्रस्टेबल एप्लीकेशन है। एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद ऐसा इंटरफेस दिखाई देता है, यहाँ पे बंद रहता है, इसको इनेबल करना पड़ता है। रिंग रेडियस को आप ज्यादा या कम भी कर सकते हो, साथ ही में जो रिंग पोजीशन है ना, मूवमेंट स्पीड को बढ़ाकर इसको कहीं भी आप मूव करवा सकते हो। देखिए मैं इसको कैमरा के चारों ओर रखा हूं, देखने में कूल लुक लगता है। इतना ही नहीं, जो आउटर सर्कल थिकनेस है उसको आप छोटा या मोटा भी कर सकते हो। साथ ही में जो कलर है उसको भी आप चेंज कर सकते हो। मैं येलो कलर करके रखा हूं, आप अलग अलग कलर भी ट्राई कर लेना। डिस्क्रिप्शन में एप्लीकेशन का लिंक दिया है, आप लोग डाउनलोड कर सकते हो, कूल लुक देता है। इस फोन में कोई भी एप्लीकेशन को हाइड कर पाओगे उसके लिए सेटिंग के अंदर आना है, सिक्योरिटी के अंदर यहाँ पे आपको दिखाई देगा प्राइवेसी एंड ऐप इंस्क्रिप्शन, इसके अंदर यहाँ पे पासवर्ड वगैरह सबसे पहले क्रिएट कर लीजिए। ऐप हाइड का एक ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पे आके आप लोगों को जो सारे एप्लीकेशन हाइड करना हो यहाँ से ही हाइड कर लीजिएगा। जैसे कि मुझे अमेज़न को हाइड करना हो तो यहाँ पे ओके करूंगा और यहाँ पे व्यू हाइड ऐप के ऊपर टैप करूंगा तो यहाँ पे व्यू हाइड ऐप दिखाई देगा। आपको अनहाइड करना हो तो यहाँ पे आके आप अनचेक कर दीजिएगा, अनहाइड हो जाएगा। ऐप हाइडिंग के ठीक ऊपर ऐप इंस्क्रिप्शन का एक ऑप्शन दिखाई देगा। कई बार क्या होता है ना, जब हम लोग एप्लीकेशन ओपन करने जाते हैं पासवर्ड वगैरह मांगता है, वो यही है। यहाँ पे आके आप लोगों को लॉक करना है। मान लो मुझे अमेज़न को लॉक करना है, मैं यहाँ पे अमेज़न को ऑन कर दिया हूँ। अभी देखिए जब मैं अमेज़न को क्लिक करूंगा ना तो पासवर्ड यहाँ पे पूछा जाएगा। इसी तरीके से आप कोई भी एप्लीकेशन के ऊपर पासवर्ड भी लगा सकते हो। जब आप लोग न्यू फोन खरीदते हो ना, यहाँ पे बहुत सारे बेकार एप्लीकेशन आप लोगों को मिलता है प्री इंस्टॉल। मैं आप लोगों को एक एक करके दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए स्नैपचैट, यहाँ पे स्पॉटिफाई, यहाँ पे जोस, लिंक्डइन, बहुत सारे एप्लीकेशन मिलता है यहाँ पे, डेली हंट, तो ये सारे एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर पाओगे। लेकिन कुछ कुछ एप्लीकेशन ऐसा है जिसको आप अनइंस्टॉल नहीं कर पाओगे, जैसे कि हॉट एप्स, हॉट गेम्स, इसको आप बंद ही नहीं कर सकते। इसको बंद करने के लिए सिंपल होम स्क्रीन में दो फिंगर से पिंच कीजिए, होम सेटिंग में आइए, यहाँ पे आपको hot app and hot games का एक ऑप्शन दिखाई देगा, इसको डिसेबल कर दीजिए। अभी देखिए आप लोगों को जो हॉट ऐप या हॉट गेम्स है उसको आप देख नहीं पाओगे। इस फोन में एमोलेड डिस्प्ले नहीं दिया है और नहीं तो कोई भी हाई रिफ्रेश रेट है, तो एमोलेड डिस्प्ले इस फोन में नहीं दिया है, उसके वजह से जब आप लोग मूवी वगैरह देखते हो उतना अच्छा आप लोगों को व्यूइंग एक्सपीरियंस नहीं मिलता है। लेकिन इस फोन में कलर को थोड़ा सा बूस्ट करके वीडियो में जान डाल सकते हो। सेटिंग के अंदर आप लोगों को आना है, यहाँ पे आपको दिखाई देगा डिस्प्ले का ऑप्शन, थोड़ा ही नीचे यहाँ पे आपको दिखाई देगा कलर टेम्परेचर एडजस्टमेंट। यहाँ पे आके ना आपके हिसाब से कलर को एडजस्ट कर लीजिएगा, आपको बेटर एक्सपीरियंस मिलेगा। इस फोन में बहुत सारे नोटिफिकेशन आता रहता है, कई बार हम लोग क्लियर ऑल कर देते हैं, बाद में पता चलता है बहुत इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आया था जो हमने गायब कर दिए, लेकिन कोई टेंशन लेने का नहीं, इस फोन में उसका भी एक सॉल्यूशन है। सेटिंग के अंदर यहाँ पे नोटिफिकेशन के अंदर नोटिफिकेशन हिस्ट्री का एक ऑप्शन दिखाई देगा, इसको इनेबल कर देना। 24 आवर्स के अंदर जो सारे नोटिफिकेशन आएगा हर एक नोटिफिकेशन को यहाँ से ही चेक कर पाओगे। इवन व्हाट्सएप का डिलीटेड मैसेज भी यहाँ से ही चेक कर पाओगे। इस फोन में एस कैप्चर का ऑप्शन है, नोटिफिकेशन ड्रॉयर में देखिए एस कैप्चर का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन खुल के आता है। यहाँ पे record screenshot, long screenshot, funny screenshot. मैं अगर फनी स्क्रीनशॉट के ऊपर टैप करूं, नीचे में बहुत सारे शेप दिया गया है, कोई भी शेप को क्रिएट कर लीजिए। मैं यहाँ पे लेसो स्क्रीनशॉट के ऊपर टैप करके एक ड्रॉ कर लेता हूं। जो ड्रॉ आप करोगे बस उतना ही स्क्रीनशॉट यहाँ पे खुल के आएगा, तो एक स्मॉल स्क्रीनशॉट हो जाता है। इस कैप्चर से ऑब्वियसली स्क्रीनशॉट ले पाओगे, लेकिन थ्री फिंगर शॉर्टकट यूज करके भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो और लॉन्ग स्क्रीनशॉट के ऊपर टैप करके आप यहाँ पे लॉन्ग स्क्रीनशॉट भी ले पाओगे, जितना तक चाहिए सेव कर देना, लॉन्ग स्क्रीनशॉट हो जाएगा। इस फोन के शॉर्टकट एंड असेंबलिटी सेटिंग के अंदर बहुत सारे बेहतरीन फीचर्स मिलता है। इसके अंदर आने के बाद सबसे पहले तो यहाँ पे स्मार्ट स्प्लिट का ऑप्शन दिखाई देगा। बेसिकली आप कोई भी एप्लीकेशन यूज कर रहे हो ना, देखिए यहाँ पे रिसेंट मेनू में आने के बाद यहाँ पे टैप करके आप स्प्लिट स्क्रीन को इनेबल कर सकते हो, या तो थ्री फिंगर को इस तरीके से स्वाइप करके स्प्लिट स्क्रीन को इनेबल कर पाओगे। बेसिकली एक ही स्क्रीन में दो एप्लीकेशन को यूज कर पाओगे। ऊपर की तरफ क्रोम यूज कर रहा हूँ, नीचे की तरफ यूट्यूब यूज कर रहा हूँ। यहाँ पे टैप करके आप स्वाइप करोगे, नीचे वाला ऊपर में चला जाएगा, ऊपर में जो रहेगा वो नीचे चला आएगा, और यहाँ पे टैप करके आप इसको क्लोज भी कर पाओगे। स्मार्ट मोशन का ऑप्शन भी देखने को मिलता है। देखिए यहाँ पे स्मार्ट स्क्रीन ऑन ऑफ का एक ऑप्शन दिखाई देगा। रेज टू वाइक का ऑप्शन है। मान लो फोन ऐसा पड़ा है, अगर उठाते हो ना ऑटोमेटिकली स्क्रीन का जो लाइट है वाइक अप हो जाता है। डबल टैप टू वाइक और double tap to turn off screen. Basically home screen में डबल टैप करोगे स्क्रीन का जो लाइट है बंद हो जाएगा, फिर से डबल टैप करोगे स्क्रीन का जो लाइट है वाइक अप हो जाएगा। Shake to turn on the flash light, इसको इनेबल करोगे, लॉक स्क्रीन में फोन को इस तरीके से सेक करोगे, जो फ्लैश लाइट है वो इनेबल हो जाएगा। क्विक एक्शन का ऑप्शन भी देखने को मिलता है, ये ऑटोमेटिकली इनेबल रहता है। बेसिकली लॉक स्क्रीन में वॉल्यूम डाउन बटन को प्रेस एंड होल्ड करके रखोगे तो देखिए बैक साइड में जो फ्लैश लाइट है वो ऑन हो जाता है। लेकिन इस सेटिंग को आप चेंज कर पाओगे। मैं चाहता हूँ फ्लैश लाइट इनेबल ना हो, कैमरा ओपन हो, तो वो भी पॉसिबल है। उसके लिए देखिए मैं यहाँ पे टैप करके होल्ड करके रखता हूँ। कुछ ही टाइम में देखिए कैमरा ओपन हो चुका है। तो इस तरीके से आप लोग कैमरा को भी यूज कर पाओगे फ्लैश लाइट की जगह में। एंड्रॉइड 13 में पावर बटन और वॉल्यूम अप बटन को अगर प्रेस करके होल्ड करके रखते हो तो यहाँ पे पावर ऑफ या लॉकडाउन मोड या रिस्टार्ट वगैरह ऑप्शन आता है। लेकिन इस फोन में पावर बटन को प्रेस करने के बाद भी आप इसको इनेबल कर पाओगे। इसके लिए आप लोगों को सेटिंग के अंदर आना है, शॉर्टकट के अंदर आना है, press and hold power button के अंदर आना है, इसके ऊपर और एक बार टैप करके यहाँ पे टैप कर देना है। अभी देखिए टैप एंड होल्ड करके रखोगे तो यहाँ पे पावर ऑफ आएगा। इसको टैप करने के बाद यहाँ पे लॉकडाउन मोड का भी एक ऑप्शन दिखाई देता है। देखिए कई बार क्या होता है, बहुत सारे फ्रेंड एक साथ रहते हैं और अचानक हम लोग सो जाते हैं तो, तो हमारा फ्रेंड क्या करता है, फिंगरप्रिंट से फोन को अनलॉक वगैरह करके फोन को इस्तेमाल कर लेता है। लेकिन लॉकडाउन मोड को इनेबल करोगे, जिस टाइम आप इनेबल करोगे उस टाइम फेस अनलॉक, फिंगरप्रिंट वगैरह काम नहीं करेगा। आपको फोन अनलॉक करना हो तो पासवर्ड डालना होगा और आपके फ्रेंड को अगर पासवर्ड पता नहीं तो ऑन नहीं कर पाएगा। तो इस सिक्योरिटी पर्पस के लिए लॉकडाउन मोड दिया गया है। लेकिन वीवो इस बार थोड़ा सा नाम चेंज कर दिया है और इसका नाम रखा है lock now. Shortcut and accessibility के अंदर इजी टच का एक ऑप्शन दिखाई देगा, इसको इनेबल कर देना। देखिए यहाँ पे एक बल्ब खुल के आएगा, यहाँ पे टैप करोगे तो बहुत सारे शॉर्टकट यहाँ पे दिखाई देगा। ऊपर में बहुत सारे शॉर्टकट है, नीचे में बहुत सारे एप्लीकेशन है। इसको चेंज करने के लिए कस्टमाइज मेनू के अंदर आने के बाद देखिए बहुत सारे शॉर्टकट को ऐड कर पाओगे या बहुत सारे आप एप्लीकेशन को ऐड के ऊपर टैप करके जो भी आपको ऐड करना हो उसको ऐड कर लीजिएगा। यहाँ पे देखिए ऐड हो चुका है। तो इस तरीके से बहुत सारे एप्लीकेशन या बहुत सारे शॉर्टकट को एक ही साथ यूज कर पाओगे। शॉर्टकट के अंदर यहाँ पे वन हैंड मोड का भी ऑप्शन देखने को मिलता है। इसको इनेबल करने के बाद इस साइड से स्वाइप करोगे कुछ इस तरीके से, देखिए वन हैंड मोड इनेबल हो जाएगा। अगर आप एक हाथों से फोन को ज्यादा इस्तेमाल करते हो, वन हैंड मोड आपको बहुत मदद करेगा। इस फोन में कोई भी एप्लीकेशन को डुअल ऐप में कन्वर्ट करने के लिए सिंपली सेटिंग के अंदर आप लोगों को एप्स का एक ऑप्शन दिखाई देगा, इसके अंदर आ जाना है और यहाँ पे थोड़ा ही नीचे ऐप क्लोन का ऑप्शन दिखाई देगा। देखिए जो सारे सोशल मीडिया एप्लीकेशन रहेगा वही सारे एप्लीकेशन को आप डुअल ऐप में कन्वर्ट कर पाओगे। अगर आप इस फोन में कोई भी इमेजेस को हाइड करना चाहते हो वो भी पॉसिबल है। एल्बम के अंदर आना है, यहाँ पे कोई भी पिक्चर के अंदर आ जाना है, मोर के अंदर आना है, हाइड कर देना है। कोई भी पिक्चर को बहुत आसानी से आप हाइड कर पाओगे। यहाँ पे पासवर्ड वगैरह डाल दीजिए, हाइड हो जाएगा। अब ये हाइड ऐप चेक करने के लिए सेटिंग के अंदर आना है, हिडन के अंदर आना है। देखिए यहाँ पे पासवर्ड वगैरह डालना है। उसके बाद जो पिक्चर आपने हाइड किए हो सारे ही पिक्चर को यहाँ से ही आप लोग चेक कर पाओगे। मैं यहाँ पे बटन यूज कर रहा हूँ, लेकिन बहुत सारे लोगों को जेस्चर्स पसंद है, इस फोन में उसको भी इनेबल कर पाओगे। उसके लिए सेटिंग के अंदर आना है, सबसे नीचे यहाँ पे आपको सिस्टम का ऑप्शन दिखाई देगा, सिस्टम नेविगेशन का ऑप्शन है। इसके अंदर जाके दोस्तों जेस्चर्स नेविगेशन को इनेबल करना है। थ्री बटन की जगह में जेस्चर्स इनेबल हो जाएगा। कैमरा के अंदर भी थोड़ा बहुत फीचर्स इस फोन में देखने को मिलता है। देखिए पिक्चर के अंदर जाने के बाद आप वाटर मार्क को इनेबल कर पाओगे। सबसे पहले तो सेटिंग के अंदर आ जाइए, वाटर मार्क के अंदर आइए। देखिए इसको ऑफ है तो इसको ऑन करना है। देखिए इस तरीके का कुछ वाटर मार्क हो जाएगा। मॉडल नेम आप डेट रखना चाहते हो तो रख सकते हो, मैं सिर्फ चाहता हूं कि मॉडल नेम ही रहे। तो पिक्चर के अंदर जाने के बाद यहाँ पे इस साइड में देखोगे vivo यहाँ पे vivo Y27 का एक ऑप्शन दिखाई देगा। इवन प्रोटेक्ट मोड में जो बैकग्राउंड ब्लर है ना उसको कंट्रोल कर पाओगे। देखिए यहाँ पे टैप करके आप वीक या स्ट्रॉन्ग कर लीजिएगा, बैकग्राउंड स्ट्रॉन्ग करोगे तो उतना ही ज्यादा ब्लर होगा। और इतना ही नहीं दोस्तों, जब आप लोग ब्लर कर रहे हो ना, बैक साइड में जो ब्लर पिक्चर है वो किस तरीके से शो अप करना चाहिए, मतलब शो करना चाहिए, यहाँ से फिल्टर वगैरह यूज कर सकते हो, जो कि काफी अच्छा लगेगा। ये था दोस्तों vivo Y27 का टॉप 50 प्लस अमेजिंग फीचर्स। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले फ्रेश वीडियो में।